पंजाम में विदानसबा चुनाव परिणामों में आमादमी पार्टी ने बंपर जीत असिल की है 117 सीटों वाली विदानसबा में आमादमी पार्टी को 29 सीटों पर भड़त मिली यहीं नहीं आम आदमी पार्टी के मुकाबले कॉंग्रेस और आकाली दल के तमाम दिंगर्ज नेता हार गए इसमें चरंजीत सिंग चन्नी, कैप्टन अमरिंदर सिंग, नवजोज सिंग सिद्धू, विकरम सिंग बजीटिया, परकाश सिंग बादल, सुकबेर सिंग बादल भी शामिल है यह वो बड़े नाम रहे जो पंजाब की राजनीती में दश्कों से काबिज थे ऐसे में आमादमी पार्टी की यह जीत बहुत माइने रखती है रुजानों में बड़े जीत के बाद अरविंद केजरिवाल ने बताने में देर नहीं की कि यह पूरे विपक्ष की हार है जो आमादमी पार्टी के खिलाफ एक जुट था सियासी जानकारों का कहना है कि पंजाब विदानसबा में इस बार फ्रेश लीडर सीप सामने आई है बगमत मान भी पहली बार विदाएक बनकर विदानसबा पहुंचे और पहली बार विदाएक बनने के साथ ही पहली बार मुख्यमंत्री भी बनने जा रहे है वहीं पंजाब में जीत के बाद अर्विन केजरिवाल ने समूचे विपक्ष परती का हमला बोला केजरिवाल ने का कि नवजोट सिंग सिद्दू को हमारी एक वॉलिंटियर जीवन जोत कोर ने हरा दिया उन्होंने विकरम सिंग मजीठिया को भी हरा दिया एक मोबाइल रिपेरिंग की दुकान में काम करने वाले ने चरंजी सिंग चन्ली को हरा दिया याम आदमी की जीत है यह जब आम आदमी जाग जाता है तो फिर इंकलाब आ जाता है मुझे पुरा विश्वास है कि जो उमीद जनता ने हम से दिखाई है उस पर हम खरा उतरेंगे इतने बड़े भहुमत से दर भी लगता है हमारे उपर लोगों ने जो उमीद जताई है उसे पूरा करना होगा अर्विन केजरिवाल ने आगे कहा कि मैंने कार्यकरताओं से कहा था कि अर्विन केजरिवाल पर कोई कुछ भी कहे आपको जवाब नहीं देना मुझे कहा गया कि मैं काला हूँ अंग्रेज हूँ गालियां दी गई लेकिन मेरी आप लोगों से अपील है कि हम इसका जवाब वोट से दें दिली के सीम और आप सुप्रीमों ने कहा कि हमारे उपर जादा जिम्मेदरी आ गई और पूरी घंबिरता के साथ हमें लोगों की सेवा करनी है वहीं केजरीवाल ने कहा कि बहुत बड़ी ताकते मिलकर आज देश को आगे बढ़ने से रोपना चाहती है आपने देखा कि पंजाब में कितने बड़े सड़ी अंतर किये गए सारे एकटे हो गए और आमादमी पार्टी के खिलाफ इन सब का एकी मकसद था कि आमादमी पार्टी नहीं आनी चाहिए चाहे कोई भी आए अंत में ये सारे एकटे होकर बोले कि केजरीवाल आंतकवादी है केजरिवाल ने का कि नतीजों के जिरिये देश की जनता ने बता दिया कि केजरिवाल आंतकवादी नहीं है केजरिवाल देश का सच्चा सपूत है केजरिवाल सच्चा देश फक्त है जनता ने बता दिया कि आंतकवादी तुम लोग हो जो देश को मिलकर लूट रहे हैं Bureau Report, DPK News.